Hello friends, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं poem fire and ice by Robert Frost. So अगर हमारी इस दुनिया को, हमारी अर्थ को खत्म होना हो तो ये दो तरीके से खत्म हो सकते हैं, या तो Fire से या फिर आइस से। कैसे? जैसे कि अगर मान लीजिए सन इतना गर्म हो जाए, इतना गर्म हो जाए, अर्थ के इतना पास आ जाए कि अर्थ जलकर डिस्ट्रॉय हो जाए, या फिर आइस से यानी कि अर्थ इतनी कोल्ड हो जाए कि सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाए, सब कुछ जम जाए और सब कुछ खत्म हो जाए। सो, यहाँ पर ये जो पोएम है Fire and Ice, लेकिन किसी भी पोएम का इतना लिटरल मीनिंग तो होगा नहीं, इस पोएम का डीप मीनिंग क्या है तो हम पोएम को पढ़ते हैं और समझते हैं। So some say the world will end in fire, some say in ice. कुछ कुछ यहाँ पर जो पोएट हैं वो पीपल्स के व्यूज को एनालाइज करता है और फिर ये देखता है कि यहाँ पर दो कारण हो सकते हैं पूरी दुनिया के एंड के लिए, fire and ice. From what I have tasted of desire I hold with those who favour fire. यानी कि यहाँ पर पोएट कहता है कि जो Fire है वो रिप्रेजेंट कर रहा है, इस, इस पोएम में हमें ध्यान रखना है कि Fire रिप्रेजेंट कर रहा है डिजायर को, यानी कि इच्छाएं, जितनी ह्यूमंस की इच्छाएं हैं तो उससे भी पूरी दुनिया का एंड हो सकता है। और पोएट ये कहता है कि मैं उन लोगों के फेवर में हूँ जो Fire को मानते हैं कि Fire से दुनिया का एंड हो सकता है। कैसे? यानी कि किस Fire यहाँ पर डिजायर को रिप्रेजेंट कर रहा है, किसी की इच्छा है, अगर कोई बहुत ही घमंडी लालची इंसान है, अगर उसकी इच्छा है प्रधानमंत्री बनने की या राष्ट्रपति बनने की, और अगर उसकी इच्छा पूरी हो जाती है तो क्या होगा? बर्बादी होगी ना। तो इस प्रकार से इच्छाओं से दुनिया का एंड हो सकता है। But if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. यानी कि पोएट, पोएम के, पोएट कहता है कि अगर दुनिया को दूसरी बार डिस्ट्रॉय होना, पेरिश यानी कि डिस्ट्रॉय ट्वाइस यानी कि दूसरी बार, अगर दुनिया को दूसरी बार डिस्ट्रॉय होना हो तो आइस उसके लिए सफिशिएंट है, काफ़ी है आइस उसके लिए, क्योंकि आइस यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है इस पोएम में hatred, emotions of hatred among the peoples, यानी कि लोगों के अंदर जितनी नफरत है, यानी कि मान लीजिए आपका कोई दुश्मन है तो आप ये तो नहीं सोचोगे कि वो अच्छा रहा, आप ये सोचोगे अगर आपको बस चले तो आप उसको जिंदा जला दो। तो अगर हेटर्ड इतनी बढ़ जाए नफरत ह्यूमंस के अंदर तो दुनिया की क्या होगी, बर्बादी होगी ना। तो यहाँ पर ये पोएट कहता है कि आइस भी सफिशिएंट है अर्थ या फिर हमारी दुनिया के एंड के लिए। तो यहाँ पर हमें दो बातें ध्यान रखनी है, Fire रिप्रेजेंट कर रहे हैं डिजायर्स को एंड आइस रिप्रेजेंट कर रहा है emotions of hatred among the peoples. तो यहाँ पर I hope आपको अच्छे से पोएम समझ में आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।